व्रत में खाने वाला स्पेशल आज हम आलू चाट बना रहे हैं। इस तरह से आप इस नवरात्रि में आलू चाट ज़रूर बनाइए। झटपट बनकर तैयार होता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है, खाकर दिल खुश हो जाएगा आपका, इतना टेस्टी बनकर तैयार होता है। ऐसा नहीं है कि आप व्रत में चाट नहीं खा सकते। एक बार आप इस तरह से सिंपल रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए आप इसे रोज़ बनाकर खाना पसंद करेंगे। चलिए इसे अब हम बनाते हैं। यहाँ पर हमने तीन बड़े आलू लिए हैं, कच्चे आलू है जिसे हमने छील लिए हैं और इसे पानी में रखे हैं ताकि आलू काले ना हो। इसे हम राउंड शेप में कट करेंगे। इस तरह से कट करके हम आलू को बॉईल करेंगे तो बहुत जल्दी बॉईल हो जाता है, समय नहीं लगता है। इसे हम अच्छे से एक से दो पानी वॉश करके बॉईल करने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमने तवा रखे, तवा गर्म हो चुका है। आधी कटोरी इसमें हमने मूंगफली लिए है। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है। धीमी आंच पर इसे हम ड्राई रोस्ट कर देंगे। देखिए अच्छे से भुना गया है। मूंगफली को हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। आलू चेक करते हैं, आलू भी देखिए बॉईल हो चुके हैं, नाइफ अच्छे से जा रहा है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे पानी में से निकाल लेंगे। आलू को पानी में से तुरंत निकालना है और ठंडा होने के लिए रख देना है। मूंगफली देखिए अच्छे से ठंडा हो चुका है। हाथों से मसल कर इसका हम सारा छिलका निकाल लेंगे। जितना हो सकता है उतना छिलका निकाल लेना है। फिर इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और पल्स मोड पर हमें दरदरा पीसना है, बिल्कुल महीन नहीं करना है। हम आलू चेक करते हैं, आलू भी देखिए ठंडा हो चुका है। इसे मैशर की सहायता से हम मैश कर लेंगे। बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, अच्छे से इसे मैश कर लेना है। और इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने हरी धनिया लिए, छोटे टुकड़ों में कट कर लिए, आधा चम्मच जीरा है, नमक है स्वादानुसार, उपवास में आप जो भी नमक खाते होंगे उसे इस्तेमाल करिए। चार से पाँच हरी मिर्च छोटे टुकड़ों में कट कर ली है। बॉईल किए हुए आलू में इन सबको डालना है और जो हमने मूंगफली को पीस के लिए थे उसे भी साथ में डाल देंगे। अब इन सबको हम हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें और भी मसाले का यूज़ कर सकते हैं। उपवास में आप जो भी मसाला खाते होंगे उसे यूज़ कर सकते हैं, पर इतने मसाले से बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। सब देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। थोड़े से हम हाथों में लेंगे और इस तरह से राउंड शेप देंगे। फिर बाद में हाथों से प्रेस करके थोड़ा चपटा कर देना है और इस तरह से हाथों से इसका शेप हम बराबर दे देंगे और इसे एक प्लेट में रखेंगे। सारे हमें ऐसे ही बनाकर तैयार करना है। मैं आपको याद दिला दूं, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो Cook with Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी मज़ेदार नई नई आने वाली रेसिपी के लिए। एक बार आप व्रत में इस तरह से आलू चाट बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है। देखिए सारे हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं।
पर हमने एक पैन रखे हैं, एक बड़ा चम्मच तेल लिए है, मूंगफली का तेल है। पैन में इसे चारों तरफ से फैला लेना है। बहुत ही कम तेल में हम बनाकर तैयार करेंगे, ज़्यादा तेल की इसमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। कम तेल में बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। आंच को मीडियम रखना है और एक एक टिक्की हम रखते जाएंगे। जितना पैन में बैठेगा उतना टिक्की हम रखेंगे। चिपका कर नहीं रखना है, थोड़ा सा स्पेस रखना है क्योंकि ये बहुत ही नरम होते हैं, पलटने के लिए जगह चाहिए रहता है। और तुरंत इसे हम पलटी नहीं करेंगे, कम से कम चार से पाँच मिनट मीडियम आंच पर इसे हम एक तरफ से पकने देंगे। उसके बाद ही चेक करेंगे। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो अपने आप पता चल ही जाता है। इसे हम पलट देंगे और जिस तरह से आपको कलर चाहिए उस तरह से आप इस पर कलर लेकर आइए, लाइट डार्क जैसा आपको पसंद हो। कम से कम चार मिनट तो इसे एक तरफ से हमें फ्राई करना ही है। मैं आपको याद दिला दूँ, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करिए और बताइए आपको रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही अच्छा लगता है व्रत में एक बार आप इस तरह से आलू चाट ज़रूर बनाइए। इसे हम दूसरी तरफ से भी अच्छे से चार से पाँच मिनट पकने देंगे। बार बार इसे हमें पलटना नहीं है। दूसरी तरफ से भी चार से पाँच मिनट पक जाएगा तो हम इसे चेक करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। देखिए, देख सकते होंगे आप, ये सिर्फ एक चम्मच तेल में इसे हमने बनाए हैं। दोनों तरफ से देखिए अच्छा खासा कलर आ गया है, आलू भी क्रिस्पी हो गए हैं। अब टिक्की को हम निकाल लेंगे, एक एक करके सारी टिक्की हम प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। और दूसरे बैच का भी हमें ऐसे ही एक चम्मच तेल में बनाकर तैयार कर लेना है। बहुत ही टेस्टी बनता है, बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। एक बार आप इस तरह से बनाएंगे तो व्रत में नहीं, आप हमेशा इस तरह से बनाकर खाना पसंद करेंगे। देखिए सारे हमने बनाकर तैयार कर लिए है। चाहिए तो आप इस तरह से खाइए, या तो फिर एक कप यहाँ पर हमने दही लिए है, इसमें तीन से चार चम्मच चीनी डालना है। जितना आपको मीठा चाहिए उस हिसाब से चीनी डालिए और इसे अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको हाथों से मिक्स नहीं करना है तो आप मिक्सी जार में डालिए, सिर्फ एक मिनट घुमाइए, मिक्स हो जाता है आसानी से। पर वो बहुत पतला हो जाता है, हाथों से थोड़ा करेंगे तो खाने में थोड़ा टेस्टी लगता है, एकदम पतला पानी की तरह नहीं होता है। तो इसे एकदम हमें महीन कर लेना है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइए। दही देखिए अच्छे से फेंटा जा चुका है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। बस इसी तरह से इतना ही हमें इसे फेंटना है। अब हम आलू की टिक्की को सर्व करेंगे। एक प्लेट में सर्व करना है, जितना खाना है उस हिसाब से हम इसमें सर्व करेंगे। एक बार आप इस तरह से ज़रूर बनाइए। ऐसा नहीं कि इसे हम उपवास में ही बनाकर खाएं, हम कभी भी बनाकर खा सकते हैं। और उपवास में तो खाएंगे तो बात ही क्या है, खाकर दिल खुश हो जाता है, इतना टेस्टी बनता है। अब इसके ऊपर हम दही डालेंगे, जितना दही चाहिए उस हिसाब से दही डालेंगे। अगर आप चाहो तो यहाँ पर हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर ज़रूरत नहीं पड़ती है, इतना ही बहुत अच्छा लगता है। इसमें कुछ एक्स्ट्रा और मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइए। अच्छा लुक देने के लिए थोड़ा सा हम इस पर लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, खाने में बहुत अच्छा लगता है, खाकर मन खुश हो जाएगा। इस व्रत में, नवरात्रि के व्रत में आप इस तरह से ज़रूर बनाइए।
और इसे खाइए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यकीनन आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय।